तो b.tech आप करना चाहते हो, पहले तो आप ट्वेल्थ पास करोगे। जैसे आपने ट्वेल्थ पास की, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास की, ट्वेल्थ पास होने के बाद में आपके मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। 50 से ज्यादा हो बहुत अच्छी बात है। बहुत सारी ऐसी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज होती हैं जिन्हें अपनी सीट्स को कंप्लीट करना होता है, क्योंकि उस यूनिवर्सिटी में बहुत तरह की प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं, या फिर यह मान लीजिए कि स्टूडेंट्स कम है उनके पास, तो वो क्या करते हैं ऐसे में आपकी फीस को 50 परसेंट रिबेट कर देंगे, या यह भी हो सकता है कि आपकी फीस को पूरा माफ कर दें, वेव ऑफ कर दें और बोले आपको हॉस्टल और मेस की फीस आप दे दो। दोस्तों जैसे ही ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर होते ही बहुत सारे लाखों स्टूडेंट्स अलग-अलग कोर्सेज में एडमिशंस लेने के लिए चल पड़ते हैं। अब डिपेंड करता है कि उनका सपना क्या है, डिपेंड करता है बनना क्या चाहते हैं, डिपेंड करता है किस कोर्स में वो एडमिशन लेना चाहते हैं। कोई मेडिसिन लाइन में जाना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई टीचर बनना चाहता है, बहुत तरह के फील्ड्स आपके पास अवेलेबल हैं। यहां पर एक फील्ड हमारे सामने आता है कि आप इंजीनियर बनना चाहते हो, आपको b.tech करना है या बीई करना है। बहुत सारे स्टूडेंट जिनके घर की माली हालत ठीक नहीं, मतलब फाइनेंशियली वो लोग वीक हैं और वो लोग कैटेगरी में नहीं आते हैं एससी एसटी की और उन्हें स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी, तो भी उनके पास ऑप्शंस होते हैं कि वो अपनी फीस को माफ करा सकें। तो अभी ऑप्शंस होते हैं सस्ती यूनिवर्सिटीज उन लोगों को मिल जाए कि जितनी भी आपकी फीस है, फीस पूरी वेव ऑफ कर दी जाए, सिर्फ आपसे हॉस्टल और मेस के चार्जेस लिए जाए। ये बिल्कुल पॉसिबल है। b.tech की फीस कितनी होती है, कितनी फीस आपको देनी होगी, सेमेस्टर मोड दोगे, ईयरली मोड दोगे या कितनी एग्जैक्टली फीस दोगे, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें या कॉलेज में लें, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। b.tech के काफी हद तक आपके डाउट्स को मैं क्लियर कर दूंगा अपने इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए b.tech की फीस के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों हालांकि हमने पहले भी कई सारी वीडियोस बनाई हैं और आपको बताया है डिप्लोमा के बारे में, b.tech के बारे में, mtech के बारे में। b.tech की फीस पर बहुत सारे सवाल हमारे पास आते हैं कि b.tech की फीस होती कितनी है, किस कॉलेज में एडमिशन लें। दोस्तों b.tech आप करना चाहते हो, पहले तो आप ट्वेल्थ पास करोगे। जैसे ही आपने ट्वेल्थ पास की, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास की, ट्वेल्थ पास होने के बाद में आपके मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। 50 से ज्यादा हो बहुत अच्छी बात है। स्कॉलरशिप लेना चाहते हो तो कई बार परसेंटेज को देखते हुए स्कॉलरशिप ली जाती है, तो आपको स्कॉलरशिप वहां से मिल जाएगी। बट बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनकी परसेंटेज अच्छी नहीं है, फिर भी वो स्कॉलरशिप चाहते हैं। तो दोस्तों आपके पास भी ऑप्शन बहुत सारे हैं। बहुत सारी ऐसी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज होती हैं जिन्हें अपनी सीट्स को कंप्लीट करना होता है, क्योंकि उस यूनिवर्सिटी में बहुत तरह की प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं, या फिर यह मान लीजिए कि स्टूडेंट्स कम है उनके पास, तो वो क्या करते हैं ऐसे में आपकी फीस को 50 परसेंट रिबेट कर देंगे, या यह भी हो सकता है कि आपकी फीस को पूरा माफ कर दें, वेव ऑफ कर दें और बोले आपको हॉस्टल और मेस की फीस आप दे दो। तो ऐसी यूनिवर्सिटी का आपको सर्च करना पड़ेगा। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ऐसे एडमिशन लेती हैं। आपको यूनिवर्सिटी नाम ले तो कमेंट बॉक्स में सवाल पूछना, हम आपको यूनिवर्सिटी का नाम सजेस्ट कर देंगे, या हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो आपका एडमिशन इस तरह से स्कॉलरशिप बेस पर हो जाएगा, यूनिवर्सिटी आपकी फीस माफ कर सकती है। या फिर आप चाहते हो एडमिशन लेना, फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है, बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं, बहुत सारी अच्छी अच्छी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं। प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो b.tech में, दोस्तों सबसे पहले आप यह समझिए कि जब कोई भी यूनिवर्सिटी b.tech करवाती है, एक मान्यता मिलती है AICTE की।
AICTE उन यूनिवर्सिटीज को मिलता है जो भी AICTE में अप्लाई करते हैं और वो इंजीनियरिंग कोर्सेज कराना चाहते हैं, इंजीनियरिंग डिप्लोमा कराना चाहते हैं, b.tech कराना चाहते हैं, mtech कराना चाहते हैं। जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं, यूनिवर्सिटीज को AICTE की मान्यता की जरूरत नहीं है। ये आप rti लगा सकते हो AICTE को भी और पूछ सकते हो। बट जितने भी कॉलेजेस चलते हैं, कॉलेजेस को AICTE की मान्यता लेनी ही होगी, वरना वो b.tech, डिप्लोमा या फिर mtech नहीं करा सकते। दोस्तों होता क्या है कि जब भी कोई यूनिवर्सिटी बनती है तो यूनिवर्सिटी जैसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी बनी वो रेगुलेट की जाती है यूजीसी के द्वारा, और यूजीसी रेगुलेट किया जाता है हायर एजुकेशन के द्वारा। तो यूजीसी ने जितने भी कोर्सेज की मान्यता दी उसमें जब गजट अपना पेश करते हैं ये लोग तो लिखते हैं कि हम सभी तरह के certificate, diploma, UG, PG courses, मतलब कि अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स भी कराना चाहते हैं। तो यूजी पीजी की मान्यता भी मिलती है, पीएचडी की मिलती है। तो यहां पर AICTE का कोई मुद्दा आता नहीं है। तो ऐसे में आप AICTE की वजह से अटक जाएं, एडमिशन ना लें, जरूरी नहीं है। बट AICTE फिर भी आप देख लें तो दोस्तों आपके काम की चीज है, आपको AICTE देखना चाहिए। जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है यहां पर जो फीस आपसे चार्ज करेंगे ये लोग विद हॉस्टल 1 लाख से लेकर 2 लाख के बीच में फीस हो सकती है एज पर द यूनिवर्सिटी. पर मेरा मानना है कि 1.5 लाख रुपए पर ईयर में बहुत अच्छी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में आप एडमिशन ले सकते हो। अब आप चाहते हो कॉलेजेस में लेना, जो कॉलेजेस किसी भी यूनिवर्सिटी से एफिलिएट करते हैं, तो यहां पर आपकी फीस कितनी होगी, चालीस हजार, पचास हजार, साठ हजार पर ईयर की, और हॉस्टल मैस कितना होगा, मैक्सिमम साठ हजार, सत्तर हजार रुपए। तो यहां भी 1 से सवा लाख में आपका एडमिशन हो जाएगा। पर मैं आपको यही बोलूंगा कि सबसे पहले कोशिश करें गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज में आपका एडमिशन हो जाए। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की तरफ रुख करें, एडमिशन आपका नहीं होता है तो आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ भी आ सकते हैं। यहां भी एडमिशन लेने में कोई परहेज नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आप यूनिवर्सिटी की रेप्यूटेशन देख लें, बस आप यूनिवर्सिटी का यह हालात देख लें कि यूनिवर्सिटी किसी स्कैम में, किसी तरह की प्रॉब्लम में तो नहीं है। कभी ऐसा ना हो कि स्कॉलरशिप के नाम पर वो सिर्फ आपका एडमिशन ही ले रहे हैं और आपको एजुकेशन नहीं दे रहे हैं। दोस्तों एजुकेशन आपको मिलना और क्वालिटी एजुकेशन आपको मिलना ये आपका अधिकार है। आप जब तक एजुकेटेड नहीं होते हैं, जब तक आप अपनी बात को सामने रख नहीं पाते हैं। सिर्फ क्वालिफाइड होने से कुछ नहीं होगा दोस्तों, एजुकेटेड आपको बनना पड़ेगा। सिर्फ डिग्रियां लेने से कुछ नहीं होने वाला। बहुत सारे मैंने अक्सर स्टूडेंट्स देखे हैं डिप्लोमा, b.tech, mtech किसी जुगाड़ से कर लेते हैं, डिग्री खरीद लेते हैं, जॉब तो लग जाती है पर आता उन्हें कुछ नहीं। आता बहुत कुछ है तो एक बात एक अलग बात है। पर मैं आपको यही बोलूंगा कि जो फीस जो पर ईयर की मैंने आपको बताई है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज पूरी फीस माफ कर देंगे, सिर्फ हॉस्टल की फीस देनी होगी, आधी फीस माफ हो सकती है। इसका क्राइटेरिया आपकी परसेंटेज हो सकता है, एससी एसटी कोटे में आप आते हैं ये भी हो सकता है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी सीट भरना चाहती हैं ये भी हो सकता है। तो डिपेंड करता है किस यूनिवर्सिटी की तरफ आप जाते हैं और कैसे आप एडमिशन लेते हैं। क्योंकि दोस्तों आप एडमिशन कहीं पर भी लेंगे तो b.tech जो आप करते हैं वो सेमेस्टर मोड पे करते हैं। तो मेरा मानना है कि अगर आप एक साथ एक साल की फीस नहीं जमा कर सकते तो आप सेमेस्टर मोड पर भी फीस दे सकते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसमें भी यूनिवर्सिटी आपके साथ कोई ऑब्जेक्शन क्रिएट करेगी नहीं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि b.tech के बारे में जो मैंने आपको बताया, जो फीस के बारे में बताया, आपको समझ आया होगा, अच्छा लगा हो आज का वीडियो। हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।